हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे फिनाइल कीटोनूरिया के बारे में। तो फिनाइल कीटोनूरिया है क्या? यह एक इनबॉर्न एरर ऑफ मेटाबॉलिज्म है। ये एक जन्मजात मेटाबॉलिक त्रुटि है, ठीक है फ्रेंड। और ये एक ऑटोसोमल रिसेसिव डिसऑर्डर है। कैसा डिसऑर्डर है? ऑटोसोमल रिसेसिव डिसऑर्डर है। इसमें होता क्या है फ्रेंड कि जो अफेक्टेड इंडिविजुअल, मतलब जो अफेक्टेड इंडिविजुअल्स होता है उसमें एक एंजाइम की कमी आ जाती है। एक उस एंजाइम का नाम है फिनाइल एलानिन हाइड्रोक्सिलेज। ये एंजाइम का काम होता है फिनाइल एलानिन अमीनो एसिड को टायरोसिन में चेंज करना, ठीक है। तो क्या होता है कि जब इस एंजाइम की कमी हो जाती है तो फिनाइल एलानिन टायरोसिन में चेंज नहीं हो पाता है। एज अ रिजल्ट, जिसके परिणाम स्वरूप क्या होता है, फिनाइल एलानिन ये अकुमुलेट होने लगता है और कन्वर्ट होता है फिनाइल पायरुविक एसिड और अदर डेरिवेटिव में, ठीक है। तो किस किसमें कन्वर्ट होता है? Phenyl pyruvic acid plus other derivative में। अब होता क्या है friend, accumulation of these in brain, और ये ब्रेन में इकट्ठा होने लगता है, अकुमुलेट होता है। इससे क्या होता है कि मेंटल रिटार्डेशन, मानसिक दुर्बलता होता है, मानसिक दुर्बलता आ जाती है, ठीक है friend. These are also excreted through urine, और ये यूरिन के द्वारा भी बाहर निकलता है because of its poor absorption by the kidney, क्योंकि किडनी के द्वारा इसका पुअर एब्जॉर्प्शन होता है, जिसकी वजह से ये यूरिन के द्वारा बाहर निकलता है, ठीक है फ्रेंड। तो ये सारे पॉइंट्स किसके बारे में थे? फिनाइल कीटोनूरिया। और इसके पहले मैंने वीडियो सब बोर्ड पर पढ़ाया फ्रेंड, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो आप प्ले लिस्ट में जाके देखें। तो अगर मेरा वीडियो फ्रेंड अच्छा लगा हो so please like and subscribe to my channel. Thank you.